Namaste friends, मैं Dr.Renuka और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का टॉपिक है PGH, मतलब Premature greying of hair, कम उम्र में बालों का सफ़ेद हो जाना। दोस्तों, आज हम बात करेंगे पूरी दुनिया में नेचुरली बाल सफ़ेद होने की उम्र क्या है और किस उम्र में बाल सफ़ेद हो जाएं तो उसको Premature greying of hair कहेंगे, और हमारे बालों का कलर किस फैक्टर के कारण बनता है और पूरी दुनिया में किस किस तरह के बालों के कलर के लोग देखे गए हैं, बालों के सफ़ेद होने का क्या कारण हो सकता है और उसका होम्योपैथिक ट्रीटमेंट। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, यदि उम्र के साथ बाल सफ़ेद होते हैं तो उसको बीमारी में कंसीडर नहीं किया जा सकता। जैसे कि आपने कहावत सुनी ही होगी, मैंने धूप में बाल सफ़ेद नहीं किए हैं। एक उम्र के बाद बाल सफ़ेद होना सीनियरिटी, एक्सपीरियंस और मैच्योरिटी की निशानी होता है। दोस्तों, अब यह समझते हैं कि किस उम्र में यदि बाल सफ़ेद हो जाएं तो उसे प्रीमेच्योर ग्रेइंग कहेंगे। हम इसे ऐसे समझते हैं कि एशियन कंट्रीज़ में 30 साल की उम्र के पहले यदि बाल सफ़ेद होते हैं तो उसे प्रीमेच्योर ग्रेइंग कहते हैं, और अफ्रीकन कंट्रीज़ में 40 की उम्र के पहले यदि बाल सफ़ेद होते हैं तो उसे Premature greying of hair कहते हैं। फिर भी यदि मोटा-मोटा समझने की कोशिश करें तो 30 से 35 साल की उम्र के पहले यदि किसी के बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो वो Premature greying of hair में कंसिडर होगा। दोस्तों, जैसे कि मैंने मेरे कॉम्प्लेक्शन वाले वीडियो में बताया है कि 5 कॉम्प्लेक्शन के लोग पूरी दुनिया में देखे गए हैं, वैसे ही 4 हेयर कलर वाले लोग पूरी दुनिया में देखे गए हैं, जैसे कि black, brown, blonde and red. दोस्तों, हमारे शरीर में मेलानिन पिगमेंट हमारे बालों का रंग बनाता है, उसी से बाल ब्लैक या ब्राउन हो जाते हैं। अब हम बात करेंगे कि बाल कम उम्र में सफ़ेद क्यों हो जाते हैं। इसका पहला और सबसे बड़ा रीज़न है आजकल की लाइफस्टाइल, आजकल की सेडेंट्री लाइफ, जिसमें लोग प्रॉपर डाइट नहीं लेते, टाइम से सोते नहीं हैं, स्ट्रेसफुल लाइफ जीते हैं, जिसके कारण बॉडी में मेलानिन पिगमेंट बनना कम हो जाता है और बाल सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं। नंबर 2 पे है Genetics. यदि आपके किसी बड़े फैमिली मेंबर में बाल जल्दी सफ़ेद हुए हैं तो आपके चांसेस भी जल्दी बाल सफ़ेद होने के बढ़ जाते हैं। पे कारण हो सकता है chemicals एंड पोल्यूशन। हम यदि किसी Cosmetic प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं, डाई यूज़ करते हैं, तो भी बाल जल्दी परमानेंटली ग्रे कलर के हो जाते हैं और कभी-कभी किसी मेडिकेशन के इम्प्रॉपर यूज़ से भी बाल सफ़ेद हो जाते हैं। दोस्तों, किसी ऑटो इम्यून बीमारी में भी बाल जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं। ऑटो इम्यून बीमारी वह होती है जिसमें बॉडी का इम्यूनिटी सिस्टम अपनी ही बॉडी को हार्म पहुंचाने लगता है। एक और बहुत बड़ा रीज़न है अर्ली एज में Tobacoo consumption करने लगना या सिगरेट स्मोकिंग करने लगना, इससे निकोटिन हमारे शरीर में जाता है और ब्लड वेसल्स में ब्लड का फ्लो कम कर देता है, उससे भी हमारे बाल जल्दी ग्रे हो जाते हैं और जल्दी झड़ने भी लगते हैं। अब टॉपिक को एंड करते हुए हम होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की बात करेंगे।
दोस्तों हैं।
इसमें सबसे पहली दवाई है लाइकोपोडियम 200। यह मेडिसिन हम तब देते हैं जब पेशेंट को Premature greying of hair होने लगती है और उसके साथ उसका डाइजेशन अच्छा नहीं होता है, कॉन्स्टिपेशन बना रहता है, उसको गैस की तकलीफ होती है। तो यदि यह पेशेंट थोड़ा सा लाइफस्टाइल में चेंज कर बाल ठीक हो सकते हैं। अब इसमें नंबर टू पे मेडिसिन है Nat.muriaticam 200। जब बाल सफ़ेद हो जाते हैं किसी डेफिशिएंसी के कारण या एनीमिया के कारण तो यह मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। तो यदि पेशेंट थोड़ा डाइट में चेंज लाए और नेट्रम्यूर खाए तो बाल ठीक हो सकते हैं। नंबर तीन पर मेडिसिन है Phosphorous 200। यह मेडिसिन पेशेंट को तब देते हैं जब उसका मेटाबॉलिज्म सही नहीं रहता, उसका खाना अच्छे से पचता नहीं है और उसके बालों में बहुत सारा Dandruff होता है और खुजली होती है और बाल गिरने के साथ साथ बालों को जल्दी सफ़ेद भी हो जाते हैं, तो यह मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। इस कड़ी में लास्ट मेडिसिन है साइलिशिया 200। इसमें पेशेंट को भूख तो बहुत लगती है लेकिन खाना अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं होता, उसके शरीर में पोषक तत्वों की कमी होती है, इसके कारण उसके बाल सफ़ेद हो जाते हैं, जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं। तो यदि पेशेंट ये दवाई लेता है तो इससे उसकी बॉडी भी इम्प्रूव होगी और उसके हेयर भी इम्प्रूव होंगे। फ्रेंड्स, homeopathy में पेशेंट के हिसाब से दवाई के डोजेस एंड पोटेंसी चेंज होते रहते हैं, इसलिए इनमें से आपको कोई भी दवाई किसी भी डॉक्टर को फिजिकली दिखाकर ही लेनी है। दोस्तों, यदि आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो please like, share and subscribe my video, my channel. Thank you.